Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के science chapter gravitation को। बच्चों ये इस चैप्टर का part 2 वीडियो है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उसको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं जहां से हमने पार्ट वन में डिसकंटिन्यू किया था। Weight of an object on the moon. Moon के ऊपर किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो हमें इस आर्टिकल में पढ़ना है। देखिए हम सबको पता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट का वेट जो होता है अर्थ के ऊपर वो उस ग्रेविटेशनल फोर्स के इक्वल होता है जो अर्थ उस ऑब्जेक्ट के ऊपर लगाती है। ये मैंने इस 10.4 आर्टिकल में आपको बताया था। वेट का मतलब होता है gravitational pull acting on an object downwards is called its weight. इसी तरीके से अगर कोई ऑब्जेक्ट मून के ऊपर है तो मून के ऊपर उसका वेट कितना होगा? मून के ऊपर उसका वेट होगा gravitational force of moon acting on that object. तो वेट ऑफ मून और वेट ऑफ अर्थ का क्या रेशियो होता है? अगर हमें अर्थ पे किसी ऑब्जेक्ट का वेट पता है तो मून के ऊपर हम किस तरीके से निकालेंगे, ये हमें इस आर्टिकल में डिस्कस करना है। देखिए हमको एक बात पता है कि वेट इक्वल होता है ग्रेविटेशनल फोर्स के, weight is equal to gravitational force, और ग्रेविटेशनल फोर्स इक्वल होता है G M G M M over D का स्क्वायर। ये फॉर्मूला होता है ग्रेविटेशनल फोर्स का। तो हम क्या करेंगे, weight of an object on moon अगर हम निकालेंगे तो उसका फॉर्मूला क्या लिखेंगे हम, G mass of moon into mass of object divided by radius of moon का स्क्वायर। इसी तरीके से अगर हम इसको weight of weight on earth से डिवाइड करेंगे तो क्या करेंगे, G mass of earth mass of object divided by radius of earth का स्क्वायर। अब यहां से कैपिटल जी हमारे पास कैंसिल हो रहा है, मास ऑफ ऑब्जेक्ट कैंसिल हो रहा है, तो हमारे पास क्या आता है, mass of moon divided by radius of moon का square, mass of earth divided by radius of earth का स्क्वायर। जब हम वैल्यूज पुट करते हैं, ये चारों वैल्यूज नोन है, हमें पता है, तो हमारे पास आंसर आता है वन बाई सिक्स। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पूरी कैलकुलेशन करके इसने दिखाई है। तो जब मैं इसकी वैल्यू निकालता हूँ weight of an object on moon divided by weight of an object on earth, तो इसका आंसर क्या आएगा, वन बाई सिक्स। यानी मून के ऊपर सेम ऑब्जेक्ट का जो वेट होगा वो सिक्स टाइम्स कम होगा अर्थ के मुकाबले। अगर किसी ऑब्जेक्ट का वेट अर्थ पे सिक्सटी न्यूटन्स है तो मून पे अगर उसी ऑब्जेक्ट को ले जाके हम वजन करेंगे तो उसका वजन कितना आएगा, टेन न्यूटन्स आएगा। ठीक है, आगे इसने न्यूमेरिकल दिया है, एक ऑब्जेक्ट का मास है 10 किलोग्राम, उसका अर्थ पे वेट निकालो। तो स्टूडेंट्स आपको एक बात और ध्यान रखनी है, अगर आपसे कोई ये पूछे ना कि एक ऑब्जेक्ट का अर्थ के ऊपर मास 10 किलोग्राम है, मून के ऊपर मास कितना होगा, तो बच्चों मास जो होता है वो हर जगह सेम होता है, मैंने आपको पार्ट वन में भी बताया था। अगर किसी ऑब्जेक्ट का मास अर्थ पे 10 किलोग्राम है तो मून पे भी 10 किलोग्राम ही होगा, लेकिन फर्क पड़ेगा वेट पे। Weight is a different thing. तो वेट का फॉर्मूला क्या होता है? वेट का फॉर्मूला होता है mass into gravity. Weight is equal to mass कितना दे रखा है इसने 10 किलोग्राम, ग्रेविटी की value 9.8 metre per second square, so weight will be 98 newton on earth. Earth के ऊपर उसका वेट कितना होगा? 98 न्यूटन। आगे इसने कहा है कि एक ऑब्जेक्ट को अर्थ के ऊपर वे किया गया, वजन किया गया तो 10 न्यूटन आया, तो मून के ऊपर कितना आएगा? सीधी सी बात है, weight on moon divided by weight on earth कितना होता है? One by six. Weight on earth कितना दे रखा है हमें? 10 दे रखा है, तो वेट ऑन मून कितना होगा? टेन बाई सिक्स, यानी कि 1.67 न्यूटन इज द आंसर. आगे आता है थ्रस्ट एंड प्रेशर का कॉन्सेप्ट। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं थ्रस्ट क्या होता है। जब भी किसी, मान लीजिए ये एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर जब भी कोई परपेंडिकुलर डायरेक्शन में 90 डिग्री पे कोई फोर्स एग्जर्ट किया जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? थ्रस्ट कहा जाता है। यानी thrust is a type of force which is acting, acting at 90 degree on a surface. किसी भी सरफेस के ऊपर जब परपेंडिकुलरली कोई फोर्स एग्जर्ट किया जाता है तो उस फोर्स को कहा जाता है थ्रस्ट। और जहां तक प्रेशर की बात है तो प्रेशर क्या होता है? Force acting on an object per unit area, ये इसका फॉर्मूला होता है। ये एट्थ क्लास में भी आपको सिखाया जाता है। Pressure is equal to thrust upon area, या फिर pressure is equal to perpendicular force divided by area. यानी प्रेशर जो होता है वो फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, अब हम कुछ चीजें पढ़ेंगे यहाँ पे। आपने कभी सोचा है कि क्या कैमल जो है वो डेजर्ट में आसानी से भाग सकता है, जबकि अगर हम लोग उस लूज सैंड पे चलने की भी कोशिश करते हैं तो हमारे पैर सैंड के अंदर धंस जाते हैं। इसका रीजन मैं आपको साथ-साथ बताते चलता हूं। मैंने आपको बताया pressure is equal to thrust upon area, या फोर्स अपॉन एरिया भी कह सकते हैं हम। अब कैमल का जो पैर, पैर होता है वो काफी चौड़ा होता है और जो ह्यूमन फीट होता है वो काफी छोटा होता है। तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट मिट्टी के साथ, रेत के साथ जो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट है वो कैमल का बहुत ज्यादा है और इसीलिए प्रेशर कम लगता है। एरिया इनवर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के, इसका मतलब एरिया बढ़ाने पे प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और कैमल का जो पैर है वो रेत में धंसेगा नहीं, वो आसानी से रेत पे चल भी सकता है और दौड़ भी सकता है। जबकि यहाँ पे ह्यूमन के केस में, सेकंड केस में क्या हो रहा है, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट काफी कम है, जिससे प्रेशर क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ये बात आप समझिए स्टूडेंट्स, इनवर्सली प्रोपोर्शनल और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब, यानी इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है एरिया को अगर मैं बढ़ा दूंगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। This is inversely proportional, this is inverse relation. आगे इसने क्या कहा है, जो आर्मी टैंक होता है जिसका वजन थाउजेंड टन से भी ज्यादा होता है, उसके नीचे टायर लगाने की बजाय चेन्स, कैटरपिलर चेन्स क्यों लगाई जाती हैं? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि अगर टायर्स होंगे तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट काफी कम होगा, जबकि अगर चेन होगी तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट काफी ज्यादा होगा। और अगर एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट ज्यादा होगा तो प्रेशर क्या होगा, प्रेशर क्या होगा जमीन के ऊपर, टैंक का जो प्रेशर होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर टैंक को पहियों के ऊपर चलाया जाता तो पहली बात तो पहिए उसका वजन नहीं सहन कर पाते। अगर पहिए उसका वजन सहन कर भी लेते तो जिस भी सरफेस के ऊपर टैंक चलता उस सरफेस को डैमेज कर देता या फिर अच्छे से चल नहीं पाता, क्योंकि उसका वजन ही इतना ज्यादा था। तो उसका प्रेशर कम करने के लिए हमने क्या किया, उसके ऊपर कैटरपिलर ट्रैक्स लगा दिए, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बढ़ा दिया, प्रेशर को घटा दिया। अब टैंक आसानी से चल पाएगा रफ टेरेन्स के ऊपर भी। जो ट्रक या मोटर बस होती हैं उनके टायर्स काफ़ी चौड़े-चौड़े होते हैं। आपने साइकिल का टायर देखा होगा, आपने बाइक का टायर देखा होगा, आपने कार का टायर देखा होगा, आपने ट्रक का टायर देखा होगा। समझ चुके होंगे मैं क्या बताना चाह रहा हूं। ट्रक का टायर सबसे मोटा होता है, क्यों? एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट सबसे ज्यादा होगा। टायर मोटा होगा तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट सबसे ज्यादा होगा, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट सबसे ज्यादा होगा तो प्रेशर उसका कम लगेगा रोड के ऊपर। और ऐसा करने की जरूरत क्यों है? क्योंकि ट्रक के अंदर या मोटर बस के अंदर वजन ज्यादा होता है किसी साइकिल, बाइक या कार के मुकाबले। जो कटिंग टूल्स होते हैं, काटने वाले जो औजार होते हैं, उनकी एजेस काफी शार्प होती हैं। जैसे आप चाकू को ले ले लीजिए, चाकू का जो अगले वाला हिस्सा होता है जहां से हम आलू को, बैंगन को या किसी भी चीज को काटते हैं, वो सबसे शार्प होता है। क्यों? क्योंकि अगर वो एरिया शार्प होगा, वो हिस्सा शार्प होगा तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट घट जाएगा, प्रेशर बढ़ जाएगा और आसानी से हम उस चीज को काट पाएंगे। प्रेशर बढ़ जाएगा तो हम आसानी से उसको काट पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे प्रेशर का कॉन्सेप्ट है इन सारी चीजों में। थ्रस्ट क्या होता है मैंने आपको बता दिया, प्रेशर क्या होता है वो बता दिया मैंने आपको। अब इसने क्या किया, इसने क्या यहाँ पे क्या कहा है, अगर आप किसी बुलेटिन बोर्ड पे, जैसे कि ये बच्चा इस बुलेटिन बोर्ड पे ये टाइम्स नाम का पोस्टर, अ, अ, वो है लगा रहा है, तो ड्राइंग पिन्स लिए इसने और यहाँ पे देखिए जैसे इस पिक्चर में दिखा रखा है, ड्राइंग पिन्स को अपने अंगूठे से प्रेस किया, आसानी से जो ड्राइंग पिन है वो आपने, आप में से भी अगर कुछ बच्चों ने स्कूल के नोटिस बोर्ड पे ये ड्राइंग पिन्स अगर लगाई हैं तो ड्राइंग पिन्स क्या होती हैं, हल्का सा फोर्स लगाते ही बड़े आराम से नोटिस बोर्ड के अंदर, बुलेटिन बोर्ड के अंदर चली जाती हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ड्राइंग पिन्स जो है वो ऊपर से यहाँ नीचे से बिल्कुल शार्प होती हैं, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट घट जाता है तो प्रेशर बढ़ जाता है, और हल्का सा फोर्स लगाते ही जो पिन है वो नोटिस बोर्ड के अंदर, बुलेटिन बोर्ड के अंदर पेनेट्रेट कर जाती है, चली जाती है। ठीक है, आगे देखिए सिचुएशन टू में अगर आप लूज सैंड, एक तो आप लूज सैंड के ऊपर खड़े हो, ऐसे खड़े हो, पैर नीचे है सिर ऊपर है, और एक आप लूज सैंड के ऊपर लेटे हो, ठीक है, ढीली मिट्टी के अंदर, ढीली रेत के ऊपर, तो जब आप खड़े होंगे तब आप मिट्टी के अंदर, आपके पैर जो हैं वो मिट्टी के अंदर धंस जाएँगे, जबकि जब आप लेटे होंगे तो आपका शरीर मिट्टी के अंदर नहीं धंसेगा। रीजन, जब आप लेटे हुए हैं तब आपका area of contact with the sand ज्यादा है, खड़े हैं तो area of contact with the sand कम है। तो जब आप खड़े हैं तब आपका प्रेशर ज्यादा लगता है सैंड के ऊपर, आप नीचे धंस जाते हैं। जब आप लेटे हैं तो प्रेशर जो है वो सैंड के ऊपर कम लगता है, ठीक है, प्रेशर कम लगता है। देखिए pressure is equal to force by area. Force तो दोनों केसेस में सेम है, क्योंकि दोनों केसेस में फोर्स किसके इक्वल है, ऑब्जेक्ट के वेट के ऊपर इक्वल। आप सैंड के ऊपर कितना वजन, कितना फोर्स एग्जर्ट करोगे, जितना आपका वेट है उतना ही तो फोर्स एग्जर्ट करोगे आप। तो फोर्स तो है सेम दोनों केसेस में, लेकिन एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट इस केस में ज्यादा है, इस केस में कम है। तो प्रेशर इस केस में क्या होगा, इनवर्स रिलेशन होता है, तो प्रेशर इस केस में क्या होगा, ज्यादा होगा, आप मिट्टी में धंस जाओगे। इस केस में प्रेशर कम होगा, आप मिट्टी के अंदर नहीं धंसोगे। आगे देखिए, हमने पढ़ा है कि वेट वो फोर्स होता है जो वर्टिकली डाउनवर्ड्स लगता है किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर, ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है उसको वेट कहते हैं, ठीक है। यहां पे जो फोर्स लग रहा है वो परपेंडिकुलर लग रहा है सरफेस के, 90 डिग्री के एंगल पे लग रहा है सरफेस के। इस फोर्स को हमने क्या नाम दिया है, थ्रस्ट नाम दिया है, ठीक है। तो pressure is equal to thrust upon area, ये इसने हमें यहाँ के फॉर्मूला बताया, मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तो प्रेशर की अगर डेफिनेशन अगर आप कोई आपसे पूछे तो perpendicular force acting on an object per unit area, ठीक है, या फिर आप thrust acting on an object per unit area is called pressure. इसकी ऐसा यूनिट क्या होगी, फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन और एरिया की होती है मीटर स्क्वायर। तो newton per metre square is the form, is the SI unit of pressure, या फिर इसको हम क्या लिखते हैं, पास्कल। ब्लेज पास्कल साइंटिस्ट थे, एक्सपर्ट थे, उनको सम्मान देने के लिए हमने क्या यूनिट बना दी इसकी, पास्कल्स, हमने इसकी यूनिट कंसिडर कर ली। तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और pascals is the SI unit of pressure. आगे आता है आपका आर्टिकल एग्जाम्पल 10.6। इसमें एक लकड़ी का ब्लॉक लिया गया है, ठीक है, उस लकड़ी के ब्लॉक की डायमेंशंस दे रखी हैं 40 इंटू ट्वेंटी इंटू टेन, उसका वेट दे, उसका मास दे रखा है आपको 5 किलोग्राम्स। तो हमें यह बताना है कि जब उसको 20 बाई 10 वाली साइड से रखा जाता है तो वो कितना प्रेशर एग्जर्ट करेगा, और जब उसको 20 बाई 40 वाली साइड से रखा जाता है, देखिए इन दोनों में रखने का बॉक्स तो सेम है दोनों में, लेकिन रखने का तरीका अलग अलग है। एक बार उसको खड़ा करके रखा गया है, एक बार उसको लेटा के रखा गया है। तो दोनों केसेस में हमें प्रेशर एक्सर्टेड की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना है, हमें पता है प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, Force upon area. Force का फॉर्मूला क्या होगा? Mass into gravity divided by first case में एरिया कितना होगा, फर्स्ट केस में एरिया कितना होगा? 20 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर। ध्यान रखें सेंटीमीटर में दे रखा है, ठीक है, तो सेंटीमीटर को आप किसमें कन्वर्ट करोगे? मीटर्स में, ठीक है। प्रेशर, पहले तो आप फोर्स निकाल लो एक बार, तो वेट निकाल लो ऑब्जेक्ट का कितना है, फाइव इंटू नाइन पॉइंट एट यानी 49 न्यूटन्स, ठीक है। अब केस वन में निकालो, केस वन में प्रेशर कितना होगा, फोर्स कितना है 49, एरिया कितना है उसका, अब की बार एरिया कितना है 200 सेंटीमीटर स्क्वायर आया था उसका एरिया, अगर मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे तो 0.02 आएगा, ठीक है, 10,000 से डिवाइड करना पड़ेगा तो 0.02, इनको डिवाइड करेंगे आंसर आएगा forty nine thousand, forty nine hundred fifty newton पर मीटर स्क्वायर, twenty four hundred fifty, sorry twenty four hundred fifty आएगा, 2450 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब दूसरे केस में निकालो, pressure is equal to, force तो वही है 49, एरिया कितना है, एरिया आपकी बार अलग है 14 टू 20 है, मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे तो 0.08 मीटर स्क्वायर, 49 divided by 0.08 comes out to be 612.5 newton पर मीटर स्क्वायर। तो दोनों केसेस में प्रेशर जो है वो अलग-अलग है, ऑब्जेक्ट का वेट एक होने के बावजूद भी। यानी देखिए जहां पे एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट ज्यादा था इस केस में प्रेशर कम है, 612.5 है, जिसमें एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट कम था प्रेशर ज्यादा है, 2450 है, ठीक है। कई बार ना जैसे, अ, मजाक करने के लिए कई बार टीचर्स एग्जांपल देते हैं कि हाथी के पैर और लड़की की हील दोनों में से कौन ज़्यादा प्रेशर एग्जर्ट करता है। तो ज़्यादातर केसेस में जब न्यूमेरिकल आता है तो लड़की की हील का जो प्रेशर होता है वो हाथी के पैर के मुकाबले भी ज़्यादा होता है। क्यों? बेशक हाथी का वजन ज़्यादा हो, लेकिन एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट हील के लिए, हील नीचे से पहनी होती है लड़कियों की, हील जो होती है नीचे से काफ़ी पॉइंटेड सी होती है, काफ़ी पतली होती है नीचे से, तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बहुत कम होता है हील का, इसीलिए प्रेशर बहुत ज़्यादा लगता है जब कोई हील पहन के चलती है लड़की। तो आगे बात करते हैं प्रेशर इन फ्लूइड्स की। फ्लूइड्स का मतलब वो चीज़ें जो फ्लो कर सकती हैं, gases and liquids are collectively called fluids. All gases and liquids are fluids. Solid जो होता है, देखिए अब फ्लूइड्स के प्रेशर में और सॉलिड्स के प्रेशर में, अभी तक हमने सॉलिड्स का प्रेशर पढ़ा था जो अभी तक पढ़ा है हमने। सॉलिड्स जो प्रेशर एग्जर्ट करते हैं, मान लीजिए एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है, ये प्रेशर एग्जर्ट करेगा सिर्फ नीचे की तरफ due to its weight. A solid object exerts pressure only in the downward direction and that pressure is equal to weight of that object. लेकिन जो लिक्विड किसी कंटेनर में भर रखा है हमने, Liquid will exert pressure in all directions, उसकी कंटेनर की वॉल्स के ऊपर भी प्रेशर एग्जर्ट करेगा और नीचे की तरफ भी प्रेशर एग्जर्ट करेगा, ठीक है। तो, अ, a fluid exerts pressure on base and walls of the container in which the fluid is kept. आगे देखिए, pressure exerted in any confined mass of fluid is transmitted undiminished in all direction. इसका मतलब क्या होता है, अगर मैंने यहाँ पे एक पिस्टन लगा के ऊपर से प्रेशर एग्जर्ट किया तो पूरे लिक्विड के अंदर ऊपर से लगाया गया जो प्रेशर है ना वो पूरे लिक्विड के अंदर बराबर फैल जाएगा, ठीक है, ये मतलब है इसका। तो लिक्विड प्रेशर और सॉलिड प्रेशर में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। आगे आपका आता है बायंसी, ठीक है। पहले मैं आपको एक बार बायंसी का मतलब बता देता हूँ, बायंसी होती क्या है। देखिए, बायंसी का मतलब होता है जब भी किसी ऑब्जेक्ट को फ्लूइड में रखा जाता है तो उसके ऊपर एक अपवर्ड फोर्स लगता है। उस अपवर्ड फोर्स को ही क्या नाम दिया गया है, बायंट फोर्स या फिर बायंसी नाम दिया जाता है उस अपवर्ड फोर्स को। उस फोर्स को तो हम बोलते हैं बायंट फोर्स और उस फिनोमिनन को, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं बायंसी। देखिए, इसका एक एग्जांपल देता हूं। एक खाली प्लास्टिक की बोतल जो बंद है ऊपर से, उसको आप एक पानी की भरी बाल्टी के ऊपर रख दीजिए, वो पानी की बाल्टी के ऊपर तैरेगी, ये बात सबको पता है, फ्लोट करेगी वो। अब आप क्या कीजिए, उस बोतल को पुश करके पानी के अंदर ले जाइए, पुश करके पानी के अंदर ले जाइए और बिल्कुल बाल्टी के नीचे लगा दीजिए उसको, फोर्स लगा के ऊपर से। अपने आप तो वो जाएगी नहीं, अपने आप अगर उसको रख दोगे तो वो पानी के ऊपर तैरने लगेगी। लेकिन आप क्या कीजिए, बोतल को पकड़िए, उसके ऊपर फोर्स लगाइए और उस बोतल को बिल्कुल नीचे तक लेके जाइए पानी में। तो आप महसूस करोगे कि आपको फोर्स लगाना पड़ रहा है, पानी उस बोतल को ऊपर की तरफ फेंकने की कोशिश कर रहा है। अब आप एक काम कीजिए, उस बोतल को बिल्कुल नीचे ले जाके और अपना हाथ हटा लीजिए, तो आप क्या देखोगे, पूरे प्रेशर के साथ पानी उस बोतल को ऊपर की तरफ फेंकेगा। This is called buoyant force, इसी को बायंट फोर्स कहा जाता है। बायंट फोर्स असल में क्या होता है, जब भी किसी ऑब्जेक्ट को किसी फ्लूइड के अंदर, स्पेशली किसी लिक्विड के अंदर रखा जाता है, तो उसके ऊपर एक अपवर्ड फोर्स लगता है। Object immersed in a fluid experiences an upward force, और उस अपवर्ड फोर्स को हम क्या बोलते हैं, बायंट फोर्स या फिर अपथ्रस्ट। उसका एक नाम और है, बायंट फोर्स या फिर अपथ्रस्ट कहा जाता है उसे, उस अपवर्ड फोर्स को। अब आप खुद सोचिए, उस बोतल को, उस बोतल को अगर देखिए, उस बोतल के ऊपर दो फोर्सेस एग्जर्ट कर रही हैं, एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो प्लास्टिक की बोतल हमने ली थी, एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो उसको नीचे की तरफ खींच रहा है, और एक बायंट फोर्स जो उसको ऊपर की तरफ धकेल रहा है। जब तक ग्रेविटेशनल फोर्स अगर ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होता तो वो बोतल ज़मीन पे जाके टिक जाती, बाल्टी के नीचे। लेकिन इस केस में बायंट फोर्स ज़्यादा है, इसीलिए वो बाल्टी के नीचे नहीं जा पा रही, ज़मीन तक नहीं जा पा रही, अर्थ सरफेस तक नहीं जा पा रही, वो ऊपर ही तैरती रहती है, because buoyant force in this case is greater than the gravitational force. ठीक है, अब इसने इसका एग्जाम्पल दिया है हमें। जब आप किसी पूल में स्विमिंग करते हो तो आपको हल्का हल्का महसूस, अपना शरीर हल्का महसूस होता है। ठीक है, जब आप पानी की भरी बाल्टी को कुएँ में से निकालते हो तो जब तक वो पानी की बाल्टी पानी के कॉन्टैक्ट में थी तब तक तो वो भारी हल्की लगती है, लेकिन जैसे ही वो हवा में आ जाती है ना बाल्टी, वो अचानक भारी लगने लगती है। क्यों? क्योंकि जब तक वो बाल्टी पानी के अंदर थी तब तक बायंट फोर्स उस पानी की बाल्टी को ऊपर की तरफ धकेल रहा था। आपने तो पकड़ा ही हुआ था उसको, पानी की बाल्टी को, लेकिन वाटर का बायंट फोर्स भी उसको ऊपर की तरफ धकेल रहा था। Buoyant force always acts in upward direction, upthrust, ऊपर की तरफ, अपवर्ड डायरेक्शन में ग्रेविटेशनल फोर्स के अपोजिट काम करता है बायंट फोर्स हमेशा। लेकिन जैसे ही बाल्टी हवा में आई, बायंट फोर्स कम हो गया, लिक्विड का, पानी का बायंट फोर्स उसके ऊपर नहीं लग रहा, इसलिए आपको वो बाल्टी भारी लगने लगी है। ठीक है, जो लोहे और स्टील से बनी हुई शिप होती है वो तो पानी के अंदर बड़े आराम से उछलती कूदती हुई चलती है, लेकिन अगर आप लोहे या स्टील का कोई टुकड़ा, कोई सॉलिड टुकड़ा आप उसके अंदर डाल दोगे पानी के अंदर, तो वो क्या कर जाएगा, सिंक कर जाएगा। तो इन सारे क्वेश्चंस का जो आंसर, आंसर है वो बायंसी में ही छुपा हुआ है। एक्टिविटी 10.4 में आपको पहले ही बता चुका हूं। ठीक है, ये वाला जो टॉप, टॉ-, टॉपिक है इसमें भी इसने यही बताया है, ग्रेविटेशनल फोर्स उसको नीचे की तरफ धकेलता है, बायंट फोर्स उसको ऊपर की तरफ धकेलता है, जीतेगा वही जो ज़्यादा होगा। ये तो फोर्स का नेचर आप भी समझते हैं। बायंट फोर्स क्योंकि ज़्यादा है इस केस में, इसलिए बायंट फोर्स ऊपर की तरफ काम करके उसको नीचे नहीं जाने देता है। यहाँ पे बायंट फोर्स की इसने, आ, वो दिया है, डेफिनेशन दिया है, the upward force exerted by a fluid on an object kept in it is called upthrust या फिर बायंट फोर्स, इसकी प्रॉपर डेफिनेशन होगी। ठीक है, तो इसने क्या कहा है कि किसी भी बोतल को कंप्लीटली इमर्स्ड रखने के लिए हमें उस अपवर्ड फोर्स को बैलेंस करना पड़ेगा जो उस ऑब्जेक्ट के ऊपर लग रहा है। इसने क्या कहा है, जब हमने बोतल को पानी के ऊपर रखा तो वो तैरने लगी। अब इसका मतलब अपवर्ड फोर्स तो ज़्यादा है, डाउनवर्ड फोर्स कम है। हमने क्या किया, अपनी तरफ से फोर्स लगाया, और हमने फोर्स किस तरफ लगाया, नीचे की तरफ, ग्रेविटेशनल फोर्स को बढ़ा दिया हमने, ग्रेविटेशनल फोर्स का साथ दिया हमने। तो हमें कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, हमें इतना फोर्स लगाना पड़ेगा कि हम बायंट फोर्स को ओवरकम कर दें। ठीक है, आपको उतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा जितना ग्रेविटेशनल फोर्स और बायंट फोर्स में डिफरेंस था। तो ऐसा करने पे आप क्या करोगे, उस बोतल को पूरा पानी के अंदर इमर्स कर पाओगे।
आगे आपका आता है कि कुछ ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो पानी में तैरते हैं, जबकि कुछ ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो पानी में डूब जाते हैं। इसका क्या कारण होता है? ठीक है, देखिए तो इसका रीजन है डेंसिटी में छुपा हुआ। डेंसिटी होता है mass divided by volume of a substance. Mass per unit volume of a substance is called its density, और इसकी एसआई यूनिट होती है किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ठीक है, ये इसकी एसआई यूनिट होती है। डेंसिटी को अगर मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ तो आप समझिए, अगर आप इतना बड़ा टुकड़ा लें लोहे का और इतना ही बड़ा टुकड़ा लें लकड़ी का, ये आपने आयरन का टुकड़ा लिया है, ये आपने वुड का टुकड़ा लिया है, तो दोनों में से मास किसका ज़्यादा होगा? कोई भी बच्चा बता सकता है लोहे का। क्यों? क्योंकि इसकी डेंसिटी ज़्यादा है। एक बेंच है, सपोज एक बेंच है, उसके ऊपर फर्स्ट केस में तो उस बेंच के ऊपर दो बच्चे बैठे हुए हैं, सेकंड केस में उसी बेंच के ऊपर तीन बच्चे बैठे हुए हैं, तो इस केस में उसकी डेंसिटी ज्यादा है, उसकी डेंसिटी ज्यादा है। तो डेंसिटी का मतलब क्या होता है? गिवन वॉल्यूम में कितना मास है। गिवन वॉल्यूम, जैसे हमने यहां पे लिया वॉल्यूम, तो हमने क्या लिया था, सेम लिया था लोहे और लकड़ी का, लेकिन मास किसका ज्यादा है? लोहे का ज्यादा है, इसीलिए उसकी डेंसिटी ज्यादा है। तो density is the mass per unit volume of a substance. ठीक है, तो कोई भी ऑब्जेक्ट पानी में तैरेगा या डूबेगा, ये डिपेंड करता है उसकी डेंसिटी के ऊपर। If density of that object is greater than density of water, अगर उस ऑब्जेक्ट की डेंसिटी पानी की डेंसिटी से ज्यादा है तो object will sink in water, वो डूब जाएगा पानी के अंदर। जैसे लोहा है, लोहा है, स्टील है, पत्थर है, ये पानी के अंदर डूब जाएंगे, बिकॉज डेंसिटी ऑफ लोहा, स्टील एंड पत्थर is greater than density of water. अगर किसी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी वाटर की डेंसिटी से कम है, then the object will float, वो ऑब्जेक्ट फ्लोट करेगा। थर्मोकोल शीट ले लो आप, लकड़ी का टुकड़ा ले लो आप, उन दोनों की डेंसिटी जो है वो वाटर की डेंसिटी से कम है, तो वो पानी के ऊपर क्या करेंगे, तैरेंगे। ठीक है, अब इसने क्या बताया देखिए, आपने एक बीकर लिया पानी से भरा हुआ, उसमें एक लोहे की नेल डाली आपने, लोहे की नेल क्या होगी, पानी के अंदर डूब जाती है। क्यों डूब गई? क्योंकि उस नेल के ऊपर लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स उसको नीचे की तरफ पुल कर लेता है, लेकिन उस नेल के ऊपर लगने वाला जो अपथ्रस्ट है वो कम है ग्रेविटेशनल फोर्स के मुकाबले, इसीलिए, इसीलिए वो नेल जो है वो डूब जाती है। ठीक है, आप समझिए इस चीज को। आपने ये पानी का बीकर लिया, दोनों सेम बीकर है, सेम अमाउंट ऑफ पानी है दोनों के अंदर। इसमें आपने लोहे की नेल डाली, वो डूब गई नीचे जाके। इसमें आपने लकड़ी का टुकड़ा रखा, वो ऊपर तैर रहा है। क्यों हुआ? यहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स डोमिनेट कर रहा है, इसीलिए वो नेल जो है वो नीचे चली गई। बायंट फोर्स कम है, ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा है। इस केस में बायंट फोर्स डोमिनेट कर रहा है, बायंट फोर्स ज्यादा है, ग्रेविटेशनल फोर्स कम है, इसलिए वो ऑब्जेक्ट तैर रहा है। ठीक है, एक बात का और ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, जो बायंट फोर्स होता है, जो बायंट फोर्स होता है वो उस लिक्विड की डेंसिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है जिसके हम ऊपर हम ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं। अगर उस लिक्विड की डेंसिटी ज्यादा है तो उसका बायंट फोर्स भी ज्यादा लगेगा, ठीक है। जैसे कि अगर आप तेल के अंदर किसी ऑब्जेक्ट को रखोगे और पानी के अंदर किसी ऑब्जेक्ट को रखोगे तो तेल के अंदर उसके ऊपर बायंट फोर्स कम लगेगा, क्योंकि तेल की डेंसिटी पानी के मुकाबले कम होती है, इसीलिए तो buoyant force exerted by a fluid depends on density of the fluid. If density is greater, buoyant force will also be greater, ठीक है। तो यहाँ पे डेंसिटी का मैंने आपको बता दिया। कोक जो है वो लकड़ी का टुकड़ा फ्लोट करता है, नेल जो है वो डूब जाती है। रीजन क्या है? डेंसिटी। अगर डेंसिटी आयरन नेल की ज़्यादा है तो वो टूट डूब जाएगी, अगर उसकी डेंसिटी कम है तो वो क्या करेगा, कोर्क की डेंसिटी कम है तो वो फ्लोट करेगा, ठीक है। आगे आता है आपका आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या कहता है उस पर हम बाद में जाएँगे। एक बार एक एक्टिविटी इसने यहाँ पे दी है। इसने क्या किया है, एक स्ट्रेचेबल धागा लो, ये धागा जो है ना स्ट्रेचेबल है, ये स्ट्रेचेबल का मतलब आपको पता ही होगा, वजन डालने पे या फोर्स एक्सर्ट करने पे खींचने वाला, ठीक है। यहाँ पे एक स्प्रिंग ले लो आप। तो इसने स्ट्रेचेबल धागे को पत्थर के साथ बांधा, ठीक है, और इसने क्या किया, पहले इसको हवा में लटकाया तो ये धागा बंध गया, स्ट्रेच हो गया धागा, बढ़ गया ये। तो अब इसने इसकी लेंथ कैलकुलेट की है कि इसकी लेंथ में कितना डिफरेंस आया, ठीक है। अब दूसरी बार इसने क्या किया, इसी पत्थर को जब पानी में लटकाया तो ये जो स्ट्रेच था ये कम हुआ पानी में, पानी में धागा जो है वो कम बढ़ा, धागे का जो स्ट्रेच है वो पानी में कम हुआ। क्यों कम हुआ? क्योंकि इस केस में पत्थर के ऊपर बायंट फोर्स ना के बराबर लग रहा है, इस केस में पत्थर के ऊपर बायंट फोर्स लग रहा है वाटर के अंदर इमर्स होने की वजह से। इस केस में ग्रेविटेशनल फोर्स इस केस के मुकाबले, इस केस में भी ग्रेविटेशनल फोर्स है, लेकिन इस केस में जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो क्या है, कम है। यहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स कम है, क्यों? क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स में से बायंट फोर्स माइनस हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, जबकि इस केस में बायंट फोर्स सब्ट्रैक्ट नहीं हो रहा हो रहा ग्रेविटेशनल फोर्स में से। इसीलिए इस केस में धागे का जो स्ट्रेच है वो कम होता है, इस केस में धागे का जो स्ट्रेच है वो ज्यादा होता है, ठीक है। ये चीज इसने elongation of the rubber string, उस रबर से बने हुए धागे की इलोंगेशन जो बढ़ता है, जो स्ट्रेच करता है धागा, वो इसने हमें बताने की कोशिश की है, ठीक है। तो जैसे ही हम पत्थर को पानी के अंदर डुबाने लगेंगे तो उसका स्ट्रेच क्या होगा, कम होने लगेगा, और उसका स्ट्रेच सबसे कम तब होगा जब पूरा पत्थर पानी के अंदर डूब जाएगा। फिर बेशक आप उस पत्थर को पानी के अंदर ले जाते रहो और नीचे और नीचे ले जाते रहो, उसका जो स्ट्रेच है रबड़ का वो उतना ही रहेगा एक बार पूरा डूब जाने के बाद, ठीक है।
तो ये चीज़ हमें समझाने की कोशिश की थी, यही चीज़ बायंसी है, इसी चीज़ को बायंसी कहा जाता है, फोर्स ऑफ बायंसी या बायंट फोर्स कहा जाता है जो उस ऑब्जेक्ट के ऊपर लग रहा है जब वो लिक्विड के अंदर रखा हुआ है। अब आगे हमें कुछ क्वेश्चंस का आंसर ढूंढना है। जो बायंट फोर्स होता है इसका वैल्यू कितना होता है, क्या ये हर फ्लूइड के लिए सेम होता है? एक चीज तो मैं भी आपको बता चुका हूं, buoyant force depend on the density of fluid. ठीक है, अगर फ्लूइड की डेंसिटी होगी तो उसका बायंट फोर्स भी ज्यादा होगा, डेंसिटी ज्यादा बायंट फोर्स ज्यादा। तो हमें बायंट फोर्स का वैल्यू पता करने के लिए आर्किमिडीज प्रिंसिपल हेल्प करता है। जब भी किसी बॉडी को फुल्ली या पार्शियली किसी फ्लूइड के अंदर इमर्स किया जाता है, डुबोया जाता है, तो उसके ऊपर एक अपवर्ड फोर्स लगता है। इस अपवर्ड फोर्स को हम क्या बोलते आए हैं? अपथ्रस्ट या फिर बायंट फोर्स। तो उसके ऊपर एक बायंट फोर्स लगता है और वो बायंट फोर्स इक्वल होता है, इंपॉर्टेंट है, वेट ऑफ फ्लूइड डिस्प्लेस्ड। जो फ्लूइड डिस्प्लेस हुआ है ना उसके वेट के इक्वल होता है। जितना फ्लूइड उस ऑब्जेक्ट ने डिस्प्लेस किया है, जितने फ्लूइड की उस ऑब्जेक्ट ने जगह घेरी है, उतने फ्लूइड का वेट ही क्या होगा, बायंट फोर्स होगा उस ऑब्जेक्ट के ऊपर लगने वाला। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में कई बार आ चुका है ये, और बहुत आसान भी है समझने में, इतना ज्यादा टिपिकल भी नहीं है। ठीक है, अगर किसी ऑब्जेक्ट को पानी के अंदर डुबोया जाता है, इमर्स किया जाता है, तो कितना बायंट फोर्स लगेगा उसके ऊपर? उसके ऊपर उतना ही बायंट फोर्स लगेगा जितना, जितने वेट का उसने फ्लूइड डिस्प्लेस किया होगा। ठीक है, अब इसके आर्किमिडीज प्रिंसिपल के एप्लीकेशंस दिए गए हैं। इसका इस्तेमाल शिप्स को डिजाइन करने में, सबमरीन्स को डिजाइन करने में, लैक्टोमीटर्स जो कि प्योरिटी ऑफ मिल्क को मेजर करते हैं उसको डिजाइन करने में, हाइड्रोमीटर्स जो कि लिक्विड्स की डेंसिटी मेजर करने के लिए काम में आते हैं। तो इन चारों जगह पे डिजाइनिंग शिप्स एंड सबमरीन पहला पॉइंट हो गया। लैक्टोमीटर्स जिनका इस्तेमाल मिल्क की प्योरिटी मेजर करने के लिए किया जाता है उनमें इसका काम, उसका, इसका इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोमीटर्स जो किसी भी लिक्विड की डेंसिटी मेजर करते हैं उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है आर्किमिडीज प्रिंसिपल का। आगे आता है रिलेटिव डेंसिटी। देखिए रिलेटिव डेंसिटी क्या होता है, सिंपल सी बात है, इसमें कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। रिलेटिव डेंसिटी होती है density of substance divided by density of water, बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ज्यादा कुछ है ही नहीं इसमें। Ratio of density of an object with respect to density of water is called its relative density. ठीक है, तो डेंसिटी जो होती है मास पर यूनिट वॉल्यूम होती है, इसका ऐसा यूनिट किलोग्राम पर मीटर क्यूब है। डेंसिटी अगर कंडीशंस चेंज ना हो, एटमॉस्फेयर की कंडीशंस चेंज ना हो तो डेंसिटी सेम रहती है। डेंसिटी एक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है किसी भी सब्सटेंस की। जैसे हम सॉलिड्स के बारे में कहते हैं कि सॉलिड्स फ्लो नहीं करते, लिक्विड्स और गैसेस फ्लो करती हैं, तो ये कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है उसकी।
डेंसिटी जो होती है अलग अलग सब्सटेंसेस की अलग अलग होती है, जैसे गोल्ड की डेंसिटी 19,300 किलोग्राम पर मीटर क्यूब है, वाटर की डेंसिटी 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब है। अच्छा, एक बात और आप लोग ध्यान रखेंगे, जो वाटर की डेंसिटी होती है ना बच्चों, वो 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होती है, लेकिन इसकी एक और यूनिट है डेंसिटी की, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ये सीजीएस यूनिट है इसकी। इसमें वाटर की डेंसिटी कितनी होती है? 1। ध्यान रखिएगा, density of water in case of gram per centimetre cube is 1, और किलोग्राम पर मीटर क्यूब में लें तो कितनी आएगी? 1000। ठीक है, तो रिलेटिव डेंसिटी अगर हमें मेजर करनी हो किसी भी सब्सटेंस की, तो ratio of density of that substance to water, ये रहा फॉर्मूला जो मैंने अभी अभी आपको बताया। ठीक है, रिलेटिव डेंसिटी क्योंकि ऊपर भी डेंसिटी है नीचे भी डेंसिटी है, तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती। It is a type of ratio, so it has no unit. It is a type of ratio और रेशियो की कोई यूनिट नहीं होती, इसलिए इसकी भी कोई यूनिट नहीं है। एक न्यूमेरिकल हमें दिया गया है रिलेटिव डेंसिटी को समझने के लिए। सिल्वर की जो रिलेटिव डेंसिटी है वो 10.8 है, वाटर की डेंसिटी 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब है। सिल्वर की डेंसिटी निकालो, relative density is equal to density of silver divided by density of water. Formula पता है हमें। रिलेटिव डेंसिटी कितनी है? 10.8। डेंसिटी ऑफ सिल्वर निकालनी है, डेंसिटी ऑफ वाटर कितनी है? 1000। तो डेंसिटी ऑफ सिल्वर कितनी आएगी हमारे पास, निकाल लो आप। ठीक है, 10,800। ठीक है, 10,800 क्या होगी हमारी किलोग्राम पर मीटर क्यूब, क्या होगी? सिल्वर की डेंसिटी होगी हमारे पास। ये वही वैल्यू है जो मैंने आपको एक्सप्रेस करके दी है। ठीक है, तो ये था आपका चैप्टर स्टूडेंट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें BrijBala Education यूट्यूब चैनल को, दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपके डिवाइस तक पहुंचे सबसे पहले। जाने से पहले एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करें बच्चों, क्योंकि आपकी क्लास के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की चैप्टर एक्सप्लेनेशंस के लिंक हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं, तो उन लिंक्स को एक बार जरूर से जरूर चेकआउट करें। हो सकता है जो चैप्टर की एक्सप्लेनेशन आप चाहते हैं, ढूंढ रहे हैं, उसकी एक्सप्लेनेशन आपको वहां मिल जाए। Thank you everyone.